क्रिकेट जगत से जुड़ी सभी खबरों के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और साथ ही बेल आइकन को भी दबाइए क्रिकेट की खबरें सबसे पहले पाने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, अगर आपको लगता है कि भारतीय टीम भारतीय क्रिकेट इतिहास का पहला डे एंड नाइट मुकाबला जीतने में सफल रहेगी तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। भारत और बांग्लादेश के बीच खेली जा रही टेस्ट श्रृंखला का पहला मुकाबला तो भारतीय टीम ने आसानी से जीत लिया, लेकिन इसी श्रृंखला का दूसरा और सबसे ऐतिहासिक मुकाबला कोलकाता के ईडन गार्डन मैदान पर खेला जा रहा है। इस मुकाबले को ऐतिहासिक इस वजह से माना जा रहा है क्योंकि इस मुकाबले को दिन और रात में भी खेला जाएगा और वहीं इस मुकाबले में लाल गेंद की जगह पिंक यानी कि गुलाबी गेंद का इस्तेमाल किया जाएगा। इस ऐतिहासिक टेस्ट मुकाबले में बांग्लादेश के कप्तान मोमिनुल ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया, लेकिन उनके इस फैसले को भारतीय तेज गेंदबाजों ने मिट्टी में मिला दिया। इस मुकाबले में भारतीय टीम की तरफ से ईशांत शर्मा ने बेहतरीन 5 विकेट झटक कर भारतीय टीम की तरफ ये मुकाबला मोड़ दिया। भारतीय तेज गेंदबाजों ने बांग्लादेश की टीम को पहले ही ओवर से पूरी तरह दबाव में रखा और इसी का फायदा भारतीय टीम को शुरुआती ओवरों में मिला। भारतीय टीम ने 15वें ओवर तक पहुंचते पहुंचते बांग्लादेश की आधी टीम को पवेलियन का रास्ता दिखा दिया था, लेकिन इसके बाद भी भारतीय टीम नहीं रुकी और ईशांत शर्मा ने लाजवाब गेंदबाजी करते हुए बांग्लादेश की पारी को केवल 106 रनों पर ऑल आउट कर दिया। भारतीय टीम की तरफ से सबसे ज्यादा विकेट ईशांत शर्मा ने लिए और वहीं उमेश यादव ने 3 और मोहम्मद शमी ने 2 विकेट चटकाए। उसके बाद बल्लेबाजी करने आए भारतीय टीम की शुरुआत भी कुछ खास नहीं रही। भारतीय टीम के दोनों ही ओपनर बल्लेबाजों ने कुछ खास प्रदर्शन करके नहीं दिखाया और कम स्कोर पर ही आउट हो गए, लेकिन उनके बाद बल्लेबाजी करने आए चेतेश्वर पुजारा ने विराट कोहली के साथ मिलकर लाजवाब बल्लेबाजी का मुजाहिरा किया। इन दोनों ने मिलकर भारतीय टीम के लिए 93 रनों की लाजवाब पार्टनरशिप खड़ी की, लेकिन भारतीय पारी के 40वें ओवर की पहली ही गेंद पर चेतेश्वर पुजारा इबादत हुसैन की एक बाहर जाती हुई गेंद पर कैच आउट हो गए। चेतेश्वर पुजारा ने इस मुकाबले में बेहतरीन 55 रन बनाए, लेकिन दोस्तों हम आपको बता दें कि बांग्लादेशी पारी को पहली इनिंग में कम स्कोर पर आउट करने के बाद सभी का मानना यही है कि भारतीय टीम ये ऐतिहासिक डे एंड नाइट मुकाबला जीतने में सफल रहेगी, लेकिन क्रिकेट एक अनिश्चितताओं का गेम माना जाता है। इसी वजह से विराट कोहली और भारतीय टीम बांग्लादेशी टीम को आसानी में नहीं लेगी और इसी का सबूत देते हुए भारतीय कप्तान विराट कोहली ने एक बेहतरीन चौका जड़कर 40वें ओवर में अपना बेहतरीन अर्धशतक पूरा किया। उन्होंने केवल 76 गेंदों पर यह ऐतिहासिक अर्धशतकीय पारी पूरी की। इसके बाद भी भारतीय टीम ने बेहतरीन बल्लेबाजी करते हुए इस पहले दिन का खेल खत्म किया और बांग्लादेश के ऊपर एक बेहतरीन बढ़त बना ली। तो दोस्तों, आप भारतीय टीम के इस पहले दिन के प्रदर्शन के लिए उन्हें 10 में से कितने अंक देना चाहेंगे? आप अपनी राय नीचे कमेंट द्वारा हमें जरूर दीजिएगा। धन्यवाद।